तो फाइनली OnePlus 8T 5G हमने यहाँ पे परचेज कर लिया है। लेकिन इस बार का जो एक्सपीरियंस था लाइव परचेज करने का अमेज़न के ऊपर, जो कि मेरा टेक व्लॉग हमेशा रहता ही है किसी भी फ़ोन को यहाँ पे परचेज करने के टाइम पे, जो मेरे यहाँ पे रेगुलर सब्सक्राइबर है उनको पता ही है कि मैं जब भी कोई यहाँ पे फ़ोन परचेज करता हूँ तो उसका मैं वहाँ पे एक टेक व्लॉग बना देता हूँ लाइव परचेज का। तो इस बार का जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है अमेज़न के साथ वो बहुत ही ज़्यादा वर्स्ट रहा है। मुझे यहाँ पे बिल्कुल अब ट्रस्ट नहीं रहा अमेज़न के ऊपर। यहाँ पे अमेज़न ने चीट करने की कोशिश की है और मैं आपको यहाँ पे विद प्रूफ दिखा दूंगा कि कैसे उन्होंने ये चीट करने की कोशिश की। तो जल्दी से इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं और आपको आगे की बातें बता देता हूँ। तो मेरा नाम है लवी और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel PunjabiTechGaming। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं OnePlus 8T 5G के लॉन्च के ऊपर। जैसा कि आपको पता ही है कि प्राइम मेंबर्स को अर्ली एक्सेस मिल जाता है OnePlus की डिवाइसेस का या किसी भी एक्सक्लूसिव जो डिवाइस Amazon के ऊपर लॉन्च होनी होती है। तो ऐसे ही मेरे पास भी Amazon Prime है, इसलिए मुझे इसका अर्ली एक्सेस मिल गया था। तो यहाँ पे रात को 12 बजे सेल लगनी थी और वहाँ पे 12 बजे मैं यहाँ पे लॉगिन था और मैंने रात एक वीडियो भी शूट करके रखी हुई थी ऑलरेडी live buy को लेके, और पूरी की पूरी मैंने वीडियो बना रखी थी सारे के सारे लाइव एक्सपीरियंस के ऊपर। लेकिन क्या हुआ कि जब मैंने वहाँ पे लाइव वहाँ पे बाय किया तो सबसे पहली बात तो आपको जैसे मैंने पहले भी वीडियोस में बता रखा है कि जो प्रोडक्ट होता है, जो अर्ली एक्सेस में आना होता है अमेज़न के ऊपर, वो जो होता है वो 10-15 मिनट पहले ही आ जाता है। तो वहाँ पे क्या हुआ कि ग्यारह बज के उनचास मिनट के ऊपर वहाँ पे मेरे पास वो प्रोडक्ट वहाँ पे शो, शो होने लग गया था OnePlus 8T। काफ़ी लोगों को यहाँ पे पता लग ही गया होगा कि ये जो OnePlus 8T है ये लॉन्च किया गया 43,000 के बेस प्राइस के ऊपर, और मुझे यहाँ पे 43,000 वाला ही यहाँ पे परचेज करना था टेस्टिंग के लिए, और टेस्टिंग के बाद ही आपको मैं इसके रिव्यू लेके आ सकता था। तो मैंने वहाँ पे रात को 12 बजे इसको परचेज करने की कोशिश की। तो जैसा कि मुझे पता ही था कि वहाँ पे इतना ज़्यादा रश नहीं हो, क्योंकि ये वाला जो फ़ोन है वो 40,000 के थोड़ा ऊपर था, तो इसको ज़्यादा लोग नहीं लेंगे। लेकिन फिर भी हम एज्यूम करके चलते हैं कि एट the time जब मैंने ये फ़ोन परचेज़ किया तो वहाँ पे 500 से लेके 1000 बंदा वहाँ पे ये फ़ोन ले रहा होगा। तो हुआ कुछ ऐसा कि जैसे ही मैंने वहाँ पे बाय now पे क्लिक किया, वहाँ पे मैंने अपने HDFC card की डिटेल सारी एंटर की। ये सारे की सारी वीडियो मैं आपको साइड बाय साइड में दिखाता रहूंगा कि मैंने लाइव परचेज में क्या कुछ किया था। तो मैंने वहाँ पे HDFC card की मैंने अपनी जो भी जो भी डिटेल्स थी मैंने सारी एंटर कर दी थी, और एज पर वहाँ पे जो लिखा हुआ था कि HDFC card के ऊपर वहाँ पे 10% ऑफ मिलना था, और अगर 10% नहीं मिलना था तो वहाँ पे जो मिनिमम वहाँ पे डिस्काउंट मिलना था वो मिलना था 1750, यानी कि 1750 रुपये का। और इसके अलावा यहाँ पे प्राइम मेंबर थे उनको एक कैशबैक भी मिलना था वहाँ पे अमेज़न के अंदर, जो कि था 1250 रुपये का। तो टोटल अगर हम वैल्यू को ऐड करते हैं तो 3000 रुपये का यहाँ पे डिस्काउंट मिल रहा था यहाँ पे प्राइम यूजर को। और 43,000 का जो ये फोन था और प्राइम यूजर्स को ये मिलने वाला था सिर्फ 40,000 रुपये का। लेकिन रात को जब मैं इसको परचेस कर रहा था, आप साइड बाय साइड वीडियो भी देख लीजिए, ये मुझे एग्जैक्टली वहाँ पे 43,000 रुपये में ही वहाँ पे बाय हो गया। इसका मुझे रीज़न नहीं पता चला, क्योंकि देखो वहाँ पे मैंने HDFC का एक कार्ड डाला है, आप देख सकते हो। वहाँ पे मैंने सेम ही वहाँ पे मुझे कैशबैक भी आना चाहिए था अमेज़न पे में, जो कि मुझे नहीं आया। तो मुझे उस टाइम यहाँ पे कुछ समझ में नहीं आया कि ये क्यों हुआ है। तो मैं वहाँ पे अपना फ़ोन को परचेज करके एक बार सो गया।
जब मैं वहाँ पे सुबह उठा तो मैंने दोबारा देखा, तो दोबारा देखने पे मैं क्या देख रहा हूँ कि वहाँ पे जब मैं दोबारा बाय नाउ के ऑप्शन के ऊपर जा रहा हूँ तो वो जो परचेज हो रहा है वो मुझे ऑफ मिल रहा है वहाँ पे सत्रह सौ पचास रुपये का और मुझे कैशबैक वहाँ पे मिल रहा है बारह सौ पचास रुपये का। तो मैंने फटाफट से अपना पुराने वाला ऑर्डर कैंसिल किया और नए वाला ऑर्डर वहाँ पे प्लेस कर दिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर वहाँ पे मैं दोबारा साइट को खोल के ना देखता अमेजॉन को और मैं वहाँ पे बाय नाउ के ऊपर क्लिक ना करता तो मुझे यहाँ पे फोर्टी थ्री थाउजेंड का ही मिलता। तो मेरी तरह यहाँ पे 500 से लेके 1000 बंदे ऐसे होंगे जिन्होंने ये वाला फ़ोन फोर्टी थ्री थाउजेंड का था, डिस्काउंट लेना चाहते होंगे, लेकिन उनको फोर्टी थ्री का ही पड़ गया। तो आप देख सकते हो यहाँ पे 3000 का मार्जिन बन गया है, 3000 का यहाँ पे नुकसान हो रहा है कस्टमर का। तो यहाँ पे मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ यही है, अगर आपने वो वाला फ़ोन तैंतालीस हज़ार में खरीदा है तो उसको वहाँ पे कैंसिल करके दोबारा ऑर्डर प्लेस कर दीजिए, क्योंकि आपको अब वो फ़ोन मिलेगा चालीस हज़ार का अगर आप प्राइम यूजर हो। तो ये जो इंसिडेंट हुआ लाइव बाय का, मेरा बिल्कुल भी यहाँ पे अच्छा नहीं था और जाके सुबह जाके मुझे वहाँ पे कैंसिल करना पड़ा एक ऑर्डर और दोबारा से प्लेस करना पड़ा। अब जो वो क्रेडिट आएगा भी क्रेडिट कार्ड के अंदर, वो भी आएगा तीन चार दिनों में। तीन चार दिन तो कहने की बात है, कई बार तो वो हफ्ता भी लगा देते हैं। तो ये भी एक हरासमेंट वाली बात है। तो आप देख सकते हो कि अमेजॉन यहाँ कैसे अपने यूजर्स को चीट कर रहा है। तो ये यूजर वो वाले हैं जिन्होंने उनकी प्राइम मेंबरशिप परचेज कर रखी है, उनको आप चीट कर रहे हो। ये ऐसा एक्सपेक्टेड बिल्कुल भी नहीं था अमेजॉन से। तो इस चीज़ के लेके मैं यहाँ पे मुझे बहुत ही ज़्यादा बुरा लगा है। तो मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, लेकिन जो भी ये चीज़ हुई है ये बहुत गलत हुई है, ये होनी नहीं चाहिए थी। मैं दोबारा आपको यहाँ पे रिपीट कर रहा हूँ कि अगर किसी यूज़र ने रात को फ़ोन परचेज़ किया था बारह बजे और अपना स्टेटस जाके चेक कर लें, अगर तैंतालीस हज़ार का किया था उसको प्लीज़ कैंसिल कर लीजिए और दोबारा जाके उसको ऑर्डर को प्लेस कीजिए, क्योंकि अब वहाँ पे जो मुझे, क्योंकि दोबारा ऑर्डर करने के ऊपर जब मुझे जो मुझे यहाँ पे प्राइस लास्ट में मिला है वो मुझे मिला है चालीस हज़ार रुपये। चालीस हज़ार मिलने के बाद मैं काफ़ी खुश हुआ, लेकिन जो यहाँ पे अमेजोन ने किया वो एक बहुत गलत मूव है। वो प्राइम यूज़र के साथ तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अगर आप यहाँ पे अगर आप यहाँ पे अपने यूज़र्स को यहाँ पे अर्ली एक्सेस दे रहे हो तो आप उनसे पूरा का पूरा पैसा क्यों लेना चाहते हो तैंतालीस हज़ार रुपया? ये चीज़ गलत बात है। तो आगे से अमेजोन को यहाँ पे ध्यान रखना चाहिए कि अपने यूज़र्स को यहाँ पे चीट बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, वो भी उन यूज़र्स को, वो भी उन कस्टमर्स को जो यहाँ यहाँ पे आपके लॉयल कस्टमर्स हैं। आपने साइड बाय साइड ये लाइव वीडियो मेरी देखी ली परचेज की, आपको भी यहाँ पे पता चला होगा कि कैसे यहाँ पे Amazon cheat करने की कोशिश कर रही थी। इस वीडियो को आप प्लीज़ यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ताकि अगर किसी ने यहाँ पे रात को फ़ोन को भी परचेज किया होगा तो उन लोगों के पास ये वीडियो पहुँच सके जिनको यहाँ पे पूरा पूरा पैसा देना पड़ गया बिना किसी डिस्काउंट के उनके फ़ोन को लेने के ऊपर। जैसे ये जो चीज़ हुई है मेरे साथ, ये OnePlus के साथ हुई है। यहाँ पे इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि बाकी प्रोडक्ट के ऊपर भी ऐसा ना हुआ हो, क्या पता उन्होंने वहां पे भी ये वाली चीज़ की हो। अगर हम बात करें यहाँ पे सिर्फ पंद्रह मिनट या फिर आधे घंटे के लिए ये, ये चीज़ हुई हो, तो उस टाइम में यहाँ पे 500 से लेके हज़ार बंदों ने यहाँ पे ऑर्डर प्लेस कर दिए होंगे।
और इन सभी का जो भी यहाँ पे तीन हज़ार का नुकसान हुआ है, ये सारा का सारा डायरेक्ट प्रॉफिट अमेज़न को ही गया होगा। तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा यहाँ पे लूप होल है, यहाँ पे कितना बड़ा यहाँ पे चीट करने की कोशिश की गई है। तो ये चीज़ मुझे बिल्कुल भी अच्छी यहाँ पे नहीं लगी। तो इस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि जेन्युइन जो यूज़र होते हैं उनको यहाँ पे फ़ायदा हो सके, उनको यहाँ पे नुकसान ना हो तीन हज़ार रुपये का, और उनको भी ये वाला फ़ोन अगर ये OnePlus 8T ले रहे हैं या फिर कोई और प्रोडक्ट ले रहे हैं, अगर उनके साथ भी ऐसा कुछ हुआ है तो उनका यहाँ पे थोड़ा सा फ़ायदा हो सके। तो मैं यहाँ पे उम्मीद करता हूँ कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। जो मेरा यहाँ पे लाइव एक्सपीरियंस यहाँ पे मेरे साथ हुआ है, मैंने आपको सारा का सारा बता दिया है। अगर इस वीडियो को देखने के बाद किसी एक यूजर का भी फायदा हो जाता है तो उससे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी कि मेरी इस वीडियो से किसी का यहाँ पे फायदा हुआ। तो जैसे कि लाइव वीडियो में वहाँ पे लिखा हुआ था कि बाईस अक्टूबर को आने वाला था पहले, लेकिन जब मैंने वो सुबह ऑर्डर किया तो सुबह वहां पे दिखा रहा था प्रॉमिस डिलीवरी नेक्स्ट डे की। तो मुझे ये जो OnePlus 8T है मुझे कल मिल जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि कल को आपके लिए मैं अनबॉक्सिंग की वीडियो ला दूंगा। अगर कल नहीं ला पाया तो आपको संडे को ये वाली वीडियो मिल जाएगी। तो तब तक के लिए इंतजार करें मेरी इस अनबॉक्सिंग वाली वीडियो का। तो तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।